किसी भी बैंक में अकाउंट ओपन करवाने के लिए अब pan card हो गया है कंपलसरी। दोस्तों, income tax department की तरफ से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट notification जारी किया गया है, जिसमें क्लियरली मेंशन किया गया है किसी भी बैंक में अकाउंट ओपन करवाने के लिए आपको pan card देना कंपलसरी होगा। उसी के साथ साथ उस notification में दो और पॉइंट है, जानेंगे तीनों पॉइंट को इस video में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हैं banking Baba यूट्यूब चैनल। तो बेसिकली अभी तक होता क्या था, काफी सारे लोग बिना pan card के अकाउंट ओपन करवा लेते थे और उस अकाउंट के अंदर छोटे-छोटे अमाउंट में, जैसे कि बिना pan card के अकाउंट ओपन करवाए तो पचास हजार से ज्यादा का कैश आप डिपॉजिट वैसे ही नहीं करवा सकते हैं। तो काफी सारे लोग क्या करते थे, पचास-पचास हजार के अंदर की लिमिट रखकर एक ही महीने के अंदर, एक ही साल के अंदर काफी बार cash deposit भी करवाते थे, कैश विड्रॉ भी करते थे, तो उसकी कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं थी। अभी तक ऐसा कोई रूल नहीं था। तो अब income tax department में इसमें एक नया रूल ला दिया है, यानी कि अगर आप किसी भी Bank Account के अंदर, आपके जितने भी Bank Account है, post office के अंदर अकाउंट है, उनके अंदर टोटल एक साल के अंदर मिलाकर आप 20 लाख रुपए तक का ही कैश एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर जमा करवा सकते हैं। यानी कि किसी भी 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च के बीच में आप टोटल अपने Bank Account के अंदर 20 लाख रुपए तक का ही कैश जमा करवा सकते हैं, अगर आपके Bank Account में pan card लिंक नहीं है या फिर आपने pan card बनवा ही नहीं रखा है। और उसी के साथ साथ दूसरा जो रूल आया है वो है कैश विड्रोवल करने का, यानी कि अभी तक आप क्या करते थे, अपने Bank Account से कितना भी कैश आप विड्रॉ कर सकते थे उसके ऊपर कोई भी लिमिट नहीं थी। कैश विड्रॉ आप एक सर्टेन लिमिट से ज्यादा करते थे तो उसके ऊपर टीडीएस एप्लीकेबल होता था, लेकिन अभी तक ऐसी कोई लिमिट नहीं थी कि आप इतना ही पैसा निकाल सकते हैं। अब इस पे भी एक लिमिट आ गई है, यानी कि अगर आपके Bank Account में pan card नहीं है तो आप 20 लाख रुपए ही अपने एक साल के अंदर निकाल सकते हैं अपने Bank Account से। कैश में निकालने की बात हो रही है, आप एक साथ निकालें चाहे अलग-अलग निकालें, एक फाइनेंशियल ईयर के बीच में आप 20 लाख रुपए ही निकाल सकते हैं बिना pan card के। अगर आपने pan card दे रखा है तो आपका पैसा है, आपका Bank Account है, आप कितना भी कैश निकालना चाहें निकाल सकते हैं, लेकिन उसके ऊपर टीडीएस का अलग रूल है, उसके ऊपर हमने ऑलरेडी video बना रखा है, ऊपर आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा, अगर आप वो देखना चाहते हैं तो वो देख सकते हैं। तीसरा जो इंपॉर्टेंट रूल आया है वो है आप किसी भी बैंक के अंदर या फिर कहीं भी post office में आप करंट अकाउंट ओपन नहीं करवा सकते हैं बिना pan card के। आपको अगर करंट अकाउंट ओपन करवाना है तो आपको pan card देना कंपलसरी हो जाएगा। अभी तक ऐसा कोई रूल नहीं था। आप कहीं भी बैंक में जाते हैं, आपसे बेसिकली मांगा जाता है आधार कार्ड और pan card, लेकिन अभी तक ऐसा कोई रूल नहीं था कि आपको pan card देना ही होगा। आप माइनर अकाउंट या फिर किसी चाइल्ड का अकाउंट ओपन करवाने जाएंगे, उनका pan card नहीं है तो बैंक वाले अकाउंट ओपन कर देते हैं। और आप किसी बैंक में जाते हैं, वहां पे बोलते हैं हमारे पास pan card नहीं है, तो आपका अकाउंट ओपन हो जाता था। लेकिन अब करंट अकाउंट ओपन करवाने के लिए pan card देना कंपलसरी हो गया है। तो ये थे तीन रूल जो अभी रिसेंटली income tax department की तरफ से चेंज किए गए थे। पहला रूल है cash deposit करवाने की लिमिट है 20 लाख रुपए बिना pan card के, कैश विड्रोवल करवाने की लिमिट है 20 लाख रुपए बिना pan card के, और किसी भी बैंक में आपको करंट अकाउंट ओपन करवाना है तो उसके लिए आपको pan card देना कंपलसरी हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये video पसंद आई होगी। अगर video पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं आपसे फिर किसी नए और इंटरेस्टिंग video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।